हेलो डॉक्टर्स, तो आज का हमारा टॉपिक है skin of anterior abdominal wall. तो एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल की जो स्किन होती है, हम आज उसके बारे में डिस्कस करेंगे। प्रीवियस लेक्चर्स में हमने आपको बताया था कि एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल जो होती हैं उसमें मेनली नाइन लेयर्स होती हैं। जो आउटर मोस्ट लेयर होती है उसको स्किन बोलते हैं। उसके बाद हमने बात आपको बताया था कि सुपरफिशियल फेशिया जो होता है उसकी दो लेयर होती हैं। Outer fatty layer is Camper's fascia and inner membranous layer is Scarpa's fascia. ठीक है, फिर मसल्स की लेयर थी, एक्सटर्नल ऑब्लिक, इंटरनल ऑब्लिक और ट्रांसवर्स एब्डोमिनलिस। और उसके बाद एक फेशिया था जिसका नाम था फेशिया ट्रांसवर्सैलिस। उसके बाद एक्स्ट्रा पेरिटोनियल टिश्यू की लेयर थी और उसके बाद आउटर मोस्ट जो, इनर मोस्ट जो थी वो थी पैराइटल पेरिटोनियम। तो आज हम इन सब के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं स्किन के बारे में। ठीक है, तो आज हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? स्किन के बारे में बात करने वाले हैं, skin of anterior abdominal wall. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब जो स्किन होती है एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल की, इसमें हाईली स्ट्रेचेबल होती है। कैसी होती है? हाईली स्ट्रेचेबल होती है। आपने देखा होगा आपकी बॉडी की जो अदर पार्ट्स होते हैं उनकी स्किन इतनी स्ट्रेचेबल नहीं होती जितना स्किन की होती है। अगर आपने देखा हो जब आप डीप ब्रीथिंग करते हैं, जब लंबी सांस लेते हैं, तो आपके जो स्टमक होता है उसमें क्या आ जाती है, एब्डोमिनल पार्ट जो होता है उसमें स्ट्रेचिंग आ जाती है। या फिर कोई भी फीमेल जब प्रेग्नेंट होती है तभी उसके अंदर एक वाइड बहुत ही ज्यादा हाईली स्ट्रेच हो जाता है आपका एब्डोमेन। तो इतनी स्ट्रेचिंग कैपेसिटी अदर पार्ट्स में नहीं है, स्किन में है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन है कि स्किन में जो होता है वो डीप फेशिया नहीं पाया जाता है। स्किन में हमारा डीप फेशिया, यानी ये डीप फेशिया क्या होता है, कनेक्टिव टिश्यू की एक टफ सीट होती है। क्या होती है? कनेक्टिव टिश्यू की ये क्या होती है, एक टफ सीट होती है, टफ सीट होती है जो कैसी होती है, नॉन नॉन स्ट्रेचेबल। ठीक है, तो ये एब्सेंट होती है। तो आपके एब्डोमेन में डीप फेशिया एब्सेंट होता है जो कि कनेक्टिव टिश्यू की एक टफ सीट होती है और जो कि not stretchable होती है। तो इसकी एब्सेंस की वजह से आपकी जो स्किन होती है एब्डोमेन की वो हाईली स्ट्रेचेबल होती है। और आप ये महसूस भी कर सकते हैं जब वुमेन प्रेग्नेंट होती है, प्रेगनेंसी टाइम पे उसका एब्डोमेन बहुत ही ज्यादा एक्सपेंड करता है या स्ट्रेच करता है। इतनी बात समझ में आ गई। अच्छा, डीप फेशिया आपका ये भी पूछा जा सकता है और कहाँ कहाँ एब्सेंट होता है, कहाँ कहाँ आपने एब्सेंट देखा है। तो अगर आप देखेंगे चीक, चीक वगैरह में भी आपका ये एब्सेंट होता है। या फिर आप आईलिड देखें तो आईलिड वगैरह में भी आपका डीप फेशिया क्या होता है, एब्सेंट होता है। ठीक है, तो ये समझ में आ गया आपको कि स्किन हाईली स्ट्रेचेबल क्यों होती है। अब कभी कभी ओवर स्ट्रेचिंग हो जाती है, कभी कभी ओवर स्ट्रेचिंग हो जाती है, ज्यादा स्ट्रेच करने पर स्ट्रेचिंग मार्क्स पड़ जाते हैं। क्या पड़ जाते हैं? स्ट्रेच मार्क्स पड़ जाते हैं, निशान बन जाते हैं। ठीक है, अगर ये ओवर स्ट्रेचिंग से जनरली मार्क्स पड़ रहे हैं, मतलब नॉर्मली मार्क्स पड़ रहे हैं, तो इनको बोलते हैं लीनिया AlbicanteLinea AlbicanteLinea, ठीक है। अगर ये नॉर्मली स्ट्रेचिंग की वजह से पड़ रहे हैं, बट अगर ये प्रेगनेंसी के दौरान पड़ रहे हैं, if it is during pregnancy, if it is during pregnancy, तब हम इसको बोलेंगे लीनिया। नॉर्मल स्ट्रेचिंग से मार्क्स पड़ रहे हैं तो बोलेंगे लीनिया एल्बिकेंटे। अगर प्रेगनेंसी के दौरान अगर ये मार्क्स पड़ रहे हैं तो हम इसको बोलेंगे लीनिया ग्रेविडेरम। क्या बोलेंगे? लीनिया ग्रेविडेरम। इतनी बात समझ में आ गई, तो स्ट्रेच मार्क्स समझ में आ गई। अच्छा, नेक्स्ट चीज जो हम बात, बताना चाह रहे हैं, आपकी स्किन में क्या होता है, कभी कभी फैट का एक्यूमुलेशन हो जाता है। स्किन के अंदर क्या हो जाता है, फैट का एक्यूमुलेशन हो जाता है। तो स्किन में अगर फैट का, एब्डोमेन की स्किन में अगर फैट का ओब्यूलेशन, अ, एक्यूमुलेशन हो जाता है तो इस चीज को हम बोलते हैं ओबेसिटी। क्या बोलते हैं? ओबेसिटी। क्या बोलते हैं? ओबेसिटी बोलते हैं। अगर स्किन में, अ, एब्डोमेन की स्किन में फैट का एक्यूमुलेशन हो जाता है तो हम इसको क्या बोलते हैं? ओबेसिटी बोलते हैं, ठीक है। अगर फैट का एक्यूमुलेशन ना हो के इस स्किन में अगर मान लीजिए किसी भी फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो जाए, फ्लूइड या वाटर का एक्यूमुलेशन हो जाए, ठीक है, जनरली ये होता है पेरिटोनियल कैविटी में। कहां होता है? पेरिटोनियल कैविटी में। तो अगर एब्डोमेन के अंदर या एब्डोमेन की एब्डोमिनल, अ, की पेरिटोनियल कैविटी में, एब्डोमेन की पेरिटोनियल कैविटी में या स्किन में अगर किसी फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो जाए तो हम इसको बोलते हैं एसाइटिस। क्या बोलते हैं? एसाइटिस। ये क्यों होता है? जनरली इसका जो कॉज होता है वो होता है लिवर सिरोसिस। लिवर सिरोसिस में ऐसा देखा गया है। कभी कभी, कभी कभी कुछ पेशेंट जो टीबी के पेशेंट होते हैं उनके अंदर भी ये देखा गया है, टीबी के पेशेंट में भी देखा गया है, और कुछ कैंसर के केसेस में भी ये चीज हमने ऑब्जर्व की है कि फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो जाता है in the skin of abdomen, ठीक है, और उस, उस डिसीज को क्या बोलते हैं हम? एसाइटिस बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमने बेसिक डिस्कशन किया था skin of anterior abdominal wall के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा अम्बिलिकस, ठीक है। अगर आपको इस टॉपिक में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। Thank you and have a nice day.